Namaste, Swagat hai aap sabhi ka hamare YouTube channel gravity of knowledge पर। आज के video में हम बात करेंगे उस ग्रह की जो कभी हमारे sourmandal के नवे ग्रह के रूप में जाना जाता था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं प्लूटो की। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि प्लूटो को sourmandal से बाहर निकाल दिया? क्या वो अंतरिक्ष में कहीं खो गया या वो अभी भी हमारे आसपास मौजूद है? ये सब हम जानेंगे इस video में, तो अंत तक इस video में बने रहें। 18 फरवरी 1930 को अमेरिकी वैज्ञानिक क्लाइड टाम्बो ने प्लूटो की खोज की थी। रोम में अंधेरे के देवता को प्लूटो कहते हैं और इस ग्रह पर भी हमेशा अंधेरा रहता है, इसीलिए इसका नाम प्लूटो रखा गया। प्लूटो को सूर्य की एक परिक्रमा लगाने में पृथ्वी के 248 साल के बराबर का समय लग जाता है। प्लूटो पर एक दिन की अवधि एक सौ तिरपन पृथ्वी घंटे के बराबर होती है, यानी यहाँ दिन रात के बदलने में लगभग छह पृथ्वी दिवस का समय लग जाता है। प्लूटो बहुत ही ज्यादा अंडाकार पथ पर सूर्य की परिक्रमा करता है, जिसके कारण प्लूटो लगभग 20 साल नेपच्यून के मुकाबले सूर्य से ज्यादा पास रहता है। हाल ही में यह जनवरी उन्नीस सौ उनासी से फरवरी 1999 तक नेपच्यून से ज्यादा सूर्य के पास रहा है। प्लूटो के पास अभी तक एक ही अंतरिक्ष यान पहुंच पाया है, वह है new horizons. यह यान 19 जनवरी 2006 को लॉन्च किया गया था और 14 जुलाई 2015 को कुछ ही घंटों के लिए प्लूटो के पास से गुजरा था। इस यान ने इतने समय में ही इस ग्रह की कई तस्वीरें ली और कई गणनाएं भी की, जिससे यह साफ हुआ कि प्लूटो पर कई बर्फीली पर्वत श्रृंखलाएं हैं। यह आकार में अनुमान से भी बड़ा है। यहाँ समतल मैदान भी बहुत बड़ा है। सन 2006 तक प्लूटो को ग्रह माना जाता था, लेकिन इसकी कक्षा अजीब थी। यह सूर्य की परिक्रमा करने के दौरान कभी बहुत दूर तो कभी नेपच्यून की कक्षा की तुलना में भी सूर्य के ज़्यादा पास होता था तो कभी कम। सन 1990 के बाद वैज्ञानिकों को बहुत सी वस्तुएं नेपच्यून के पार मिलने लगी, जिनकी कक्षाएं, रूप, रंग और बनावट प्लूटो से मिलती जुलती थी। और यह निष्कर्ष निकाला गया कि sourmandal के इस इलाके में एक पूरा घेरा है जिसमें ऐसी ही कई वस्तुएं पाई जाती है, जिनमें से प्लूटो एक है। इसी घेरे का नाम काइपर घेरा या काइपर बेल्ट रखा गया। इसी घेरे में 2004 से 2005 के बीच प्लूटो से कुछ छोटे haumea और makemake मिले। 2005 में काइपर घेरे से भी बाहर eris मिला, जो प्लूटो से भी बड़ा था। ये सारे पिंड अन्य ग्रहों से अलग लेकिन प्लूटो से मिलते जुलते थे। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ असमंजस में पड़ गया, क्योंकि ऐसा लगने लगा कि ऐसी ही वस्तुएं आने वाले सालों में और भी मिलेगी, तो ये सब ग्रह हैं, लेकिन ये ग्रह के समान बहुत से गुणों को प्रदर्शित नहीं करते। तो फिर प्लूटो को ग्रह बुलाना बंद करके कुछ और बुलाने की जरूरत थी। 13 सितंबर 2006 को इस संघ ने ऐलान किया कि प्लूटो ग्रह नहीं है और उन्होंने एक नई श्रेणी स्थापित की जिसका नाम bona gruh या draft planet रखा। प्लूटो, सीरीज, haumea, makemake और eris अब बौने ग्रह कहलाते हैं।
लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ। 1801 में मार्स और जुपिटर के बीच उपस्थित एस्ट्रॉयड की खोज से पहले उनको ग्रह माना जाता था। अठारह सौ इक्यावन तक ग्रहों की संख्या 23 माने जाने लगी। बाद में खगोलविदों ने छोटे पिंडों के लिए एस्ट्रॉयड या क्षुद्र ग्रह शब्द का प्रयोग किया और फिर इनका नामकरण या ग्रहों के रूप में वर्गीकरण करना बंद कर दिया। 1930 में प्लूटो की खोज के बाद सौरमंडल में 9 ग्रह माने जाने लगे और 2006 के बाद प्लूटो का ग्रहों की श्रेणी से बाहर हो जाने के कारण वर्तमान में ग्रहों की संख्या 8 है। तो इस तरह आपने जाना कि छिहत्तर साल तक प्लूटो हमारे सौरमंडल में एक ग्रह के रूप में मौजूद था, लेकिन वह अब बौने ग्रह या ड्राफ्ट प्लेनेट के रूप में आज भी हमारे सौरमंडल का एक हिस्सा है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए विषय को विस्तार से जानने के लिए। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।